नमस्कार मैं हूँ अभिनाश पांडे और आप देख रहे हैं नियूज 11 और जिस तरह से फानी तोफान ने उडिशा बंगाल और आंध्रपरदेश में अपनी दस्तक दी है और उस दस्तक ने कई अब तक यहाँ पर आपको बता दे कि वहाँ पर तबाही का मंजर नजर आ रह नहीं है काफी तेज बारिश भी हो रही है बात अगर पटना की करे या बिहार की करे कई जिलों में बिहार और जहर खंड में भी फानी तुफान को लेकर इस तरह से इलर्ट किया गया था आपको बता दे कि अभी हम इस वक्त अपने ऑफिस के चट पे मौजूद हैं और पर दूल दिख रहा है अला कि जिस तरह से दो दिनों पहले काफी गर्मी थी पटना में अब वो गर्मी थोड़ी सी लोगों को रहत नहीं है लेकिन पटना में भी मौसम बदला है और यहां पर भी उसका असर कुछ जरूर देखने को मिल रहा है तेज हवाएं थोड़ी सी चल रही है अगर हम हवाव की बात करें आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहां पंचियों में थोड़ी से ज़्यादा चहल कदमी आ गई हैं पंचिया काफी यहां पर पंचिया कास में दिख रहा हैं तेज हवाएं यहां पे भी चल रही है और धूल थोड़ी सी वातावरण में भर गई है अम एक बार आप पीछे आपको दिखाना चाहेंगे किस तरह से अगर थोड़ा सा पीछे आप जूम करके दिखाना चाहे तो मैं चाहूँगा कि हमारी कैमरामेन थोड़ा सा उधर दिखाएं किस तरह से धूल जो है वो वातावरण में तरीके से पूरा फैला हुआ है आप दूर तक अगर देख पा रहे होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि यहां भी धूल चल रही है यहां भी हवाएं तेज पूजगती से बेह रही है और यहां पे भी कही न कहीं लोगों को थानी तुफान का डर जरूर सता रहा है हम लोगों से भी जानने की कोशिश की उनका यह कहना है कि हालाकि मौसली भाग या फिर पुर्सासन की ताहट से इस तरह से कोई यहां पर एलट जारी नहीं किया गय हम अभी इस वक्त अपने ओफिस के च्छत पे हैं और यहां से हम आपको नजारत दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि अभी के समय आपको यहां पर किस तरह से अगर आप मेरे कपड़ों को या फिर देख पा रहे होंगे कि हवा यहां तेज भी चल रही है तो नियूज 11 के जिस फिलाल के लिए इतना ही नमस्कार